सबसे पहले मैं आपको बता दो boot animations कैसे आप apply करेंगे अपने device में root mode में चलेंगे for example अगर आप me explorer जैसा file manager यूज़ करें system में चलेंगे, media में चलेंगे आपको यहाँ पर boot animation.sip देखने को मिलेगा जो मैं boot animations आपके साथ share करूगा वहाँ से आपको boot animation को यहाँ पर copy paste करना है जो की मेरे ख्याल से आप एक routine device के user है आपको definitely पता होगा, बहुत इजली आप कर सकते हैं यहाँ system media में होगा, यहाँ फिर system product media मैंने आपको directory बता दी है, आप manual process करना है वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं मैं आपके साथ शेकरने वाल हो 5 अच्छे कुछ अच्छे interesting से boot animations बढ़ते हैं लिस्के in boot animations में first boot animations है Avengers का boot animation अगर इस तरह का boot animation अब अपने device में apply करना चाहते हैं तो इसका मैं आपको link description में provide कर दूँगा alongside all the credits आप इसको अपने device में manually apply करेंगे मैं आपको magisk modules ही share करूँगा लेकिन काफी सारे cases में magisk modules directly काम नहीं करता है because depend करता है आप कौन सा custom ROM वगरा यूज कर रहे हैं तो इस case में मैं आपको recommend करूँगा कि आप manually boot animations को try कर सकते हैं उसके बाद एक और boot animation है Star Wars नाम से और अगर आपको इस boot animation की बात करेंगे यह एक डाक वाला boot animation यह आप देख सकते हैं तो इसको अपने device में और यह भी full screen में यहाँ पर काम करेंगा जब आप इसे अपने device में apply करेंगे तो अगर आपको कुछ resolution के related issues आएं तो you can skip that आपको यह और boot animation ट्राइ कर सकते हैं यह boot animations होते ही ऐसे अभी सभी के लिए same boot animation काम करें ऐसा ज़रूरी रही है लेकिन आप try ज़रूर कर सकते हैं यह boot animation यह भी full screen boot animation है यह थोड़ा सा different सा concept हमें देखने को मिलता अगर आपको इस तरह के boot animations में interest है तो आप इस boot animation को भी try कर सकते हैं इसका भी जो link है वो description में आपको देखने को मल जाएगा जो आप इसे अपने advice में manually apply करेंगे तो most probably यह वाला boot animation आपके device में काम करना चाहिए मेरे case में मैंने इसे try किया था and it was working perfectly fine अब boot animation की बात कर रहे हैं तो वही है OnePlus Cyberpunk boot animation यह boot animation काफी ज़्यादा exciting है अगर आप OnePlus Cyberpunk के बारे में जानते हैं तो आपको definitely काफी ज़्यादा पसंद आने वाला है वैसे बेगर आप Xiaomi device के user होंगे वहाँ पर अगर आप OnePlus के कुछ themes install करेंगे तो उसमें आपको by default ही Cyberpunk का boot animation clear read देखने को मिलता है लेगी अगर आप कोई और device use कर रहें यहाँ फिर आप अपने device में manually OnePlus का boot animation ट्राइ करना चाहते है तो आप कर सकते हैं हमारे पास यहाँ पर next available है Android का boot animation जो की थोड़ा सा different है थोड़ा सा unique है as you can see starting Android Android 12 के साथ और यह देखने में काफी interesting सा अलग रहा है यहाँ पर सिर्फ आपको वीडियो शूट ही दिखा रहा हूँ यह सिर्फ clips दिखा रहा हूँ विकर सभी boot animations को try करूंगा it will not be possible लेकिन यह boot animations actually में tested है so don't worry about that वह हुआ यहाँ पर काम करेंगे एक और boot animation की जब हम बात करें तो this is the one अगर हम इस boot animation की बात करेंगे अगर आपको इसने कुछ animations चाहिए आप इनके lover हैं तो अगर आपको इन सब चीज़ों में interest है तो शाद ही यह आपको boot animations का भी पसंद पसंद आने वाला है अगर आप इस boot animation को try करना चाहते हैं तो इसे भी कर सकते हैं और process बिल्कुल सेम है जैसे बाकी के लिए थी कि बस आप इसे manually अपने advice में apply करेंगे एंटर इस list का last but not the least no limit अगर हम इसकी बात करेंगे तो ये boot animation में आपको ज़्यादा तरतों चीज़े देखने को नहीं मिलेंगी एक अलग साथ different सा फुल animation की देखने को बहले का और ज़्यादा कुछ यूनिक तो नहीं है तो ये सब चीज़े मैंने आपके साथ share करने थी इस boot animation का भे लिंक और spark की सभी के link सभी के लिंक दिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएंगे बसे सब ताच किस चोट इस वीडियो में मीधा वीडिया पोच लगी होगी थैंक्स वाचिंग गडपाई